नमस्कार, khabro ka punchnama में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। हम लेकर आए हैं देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। कर्नाटक रैली में PM Modi का Congress पर प्रहार, खड़गे के जहरीले सांप वाले बयान का किया पलटवार, कहा Congress नेता बीजेपी पर जितना कीचड़ उछालेंगे उतना खिलेगा कमल। सीएम आवास के रेनोवेशन मामले में Arvind Kejriwal की बड़ी मुश्किलें, LG ने दिए जांच के आदेश, 15 दिन में मांगी रिपोर्ट। पहलवानों के धरने पर सियासत तेज, Congress के बाद आम आदमी पार्टी का मिला समर्थन, बृजभूषण ने साजिश का लगाया आरोप। मानहानि मामले में राहुल गांधी को कोर्ट से झटका, 2 मई तक हाईकोर्ट में टली सुनवाई, बढ़ सकती है मुश्किलें। बीजेपी विधायक हत्या मामले में मुख्तार अंसारी पर कोर्ट का बड़ा फैसला, 10 साल सजा के साथ 5 लाख का जुर्माना, भाई अफजाल को भी 4 साल की सजा। आज की पहली खबर में बात करेंगे कर्नाटक में PM Modi की रैली की। कर्नाटक चुनाव से पहले आज PM Modi ने मिशन कर्नाटक में सत्ताधारी बीजेपी की दावेदारी को और धार देने के लिए ताबड़तोड़ रैलियां की। इस दौरान उन्होंने Congress पर जोरदार हमला करते हुए लोगों से बीजेपी को वोट देने की अपील की और कहा कि कर्नाटक को डबल इंजन वाली सरकार ही नंबर 1 राज्य बना सकती है। मोदी ने इस दौरान Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की जहरीला सांप वाली टिप्पणी को लेकर पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा कि Congress और उसके नेता अब तक 91 बार अलग-अलग तरह से उन्हें अपमानित कर चुके हैं। लोग उनकी गलतियों का वोट से जवाब देंगे और Congress नेता बीजेपी पर जितना कीचड़ उछालेंगे उतना ही कमल खिलेगा। डॉक्टर साहब, क्या कुछ मायने PM Modi के बयान?
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी एक मंझे हुए राजनीतिज्ञ हैं। Congress पार्टी घृणा में राजनीति करती है। उनको लगता है प्रधानमंत्री मोदी को गालियां दे दो, प्रधानमंत्री के बारे में कुछ कह दो, नंबर बढ़ जाएगा, राहुल गांधी उनको जो है ज़्यादा तरजीह देंगे। प्रधानमंत्री मोदी Congress की इन्हीं गलतियों को हथियार बना करके वो चुनाव में कैंपेन करते हैं। गुजरात में क्या हुआ, यही खड़गे साहब, उन्होंने कह दिया भाई रावण है, तो वो चल गए। अब जहरीला सांप बता दिया गया, अब ये कह रहे कि ये देखो, और प्रधानमंत्री मोदी तैयार होकर के आए थे, उन्होंने कहा 91 टाइम्स अलग-अलग किस्म की गालियां मुझे दी गई है। और उन्होंने कहां लपेटा, इस कहानी को कहां ले जाकर के उन्होंने छोड़ा। उन्होंने कहा कि इनकी आदत है ओबीसी और दलित को गालियां देना, ये मुझे क्या छोड़ेंगे। ये तो बाबा भीमराव अंबेडकर को भी इन लोगों ने नहीं छोड़ा था, क्या-क्या गालियां दी थी। तो इस तरह की गालियां ये बाबा भीमराव अंबेडकर और सावरकर को भी देते हैं। मैं तो धन्य हो गया, मैं तो उनके सामने कुछ भी नहीं हूं। अब उन्होंने कहा ये जो गालियां दलित और ओबीसी को दिया जाता है, इसका बदला यही दलित और कर्नाटक की जनता वोट देकर, कमल खिलाकर इसका बदला लेगी। तो राजनीति तो राजनीति के हिसाब से होती है, कांग्रेस पार्टी को यही समझ में नहीं आता।
जी बिल्कुल, खड़गे ने हाल में PM Modi को जहरीला सांप बताते हुए विवादित टिप्पणी की थी, जिसके पलटवार में PM Modi ने अपनी रैली में जवाब दिया है। वहीं बंगला घोटाला सामने आने के बाद दिल्ली सीएम Arvind Kejriwal की मुसीबतें बढ़ गई हैं। Kejriwal के छह फ्लैग स्टाफ रोड के रेनोवेशन का मामला तूल पकड़ता जा रहा है, क्योंकि दिल्ली के LG VK Saxena ने इस मामले में मीडिया रिपोर्ट को संज्ञान में ले लिया है और एलजी ऑफिस के प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने मुख्य सचिव को लेटर लिखकर सीएम आवास के रेनोवेशन से जुड़े सभी कागजात और फाइलें सुरक्षित करके 15 दिन में रिपोर्ट पेश करने के निर्देश दिए हैं। इन फाइलों के आधार पर मुख्य सचिव पीडब्ल्यूडी विभाग में अधिकारियों और मंत्रियों की भूमिका की जांच करेंगे और पता लगाया जाएगा कि बजट पास करने में नियमों का पालन किया गया था या नहीं। डॉक्टर साहब, अब किस तरह से Arvind Kejriwal की मुश्किलें बढ़ेंगी?
वो कहते ना गई भैंस पानी में, ये Kejriwal तो अब रंगे हाथ पकड़ा गया, गलतियां तो आंख के सामने हैं, बच पाएगा ही नहीं। आप फ्रॉड से अपना घर बनाएंगे, आप अपने ऐशो आराम के लिए जनता का पैसे का इस तरह का गलत इस्तेमाल करेंगे, भाई इस टाइल्स में ही फंस जाएगा। इंपोर्टेड टाइल्स लगाने का कानून है क्या पीडब्ल्यूडी के द्वारा? ये तो कहीं नहीं हो सकता। दूसरी चीज, बिना परमिशन के आपने कंस्ट्रक्शन शुरू कर दी, भाई किसके आदेश पे? फिर आपने टेंडरिंग में गड़बड़ की, मकान बनना है एक, आपने उसको 45 करोड़ एक बार लेने के बजाय आपने टुकड़ों में बांट दिया ताकि ओपन टेंडरिंग ना हो, उसको पब्लिक ना किया जाए, इसको अखबार में ना छापा जाए। तो हर जगह तो आपने गड़बड़ियां की, आपने रेनोवेशन के लिए पैसे लिए और नई बिल्डिंग खड़ी कर दी। तो ये कौन सा कानून को आपने पालन किया है, ये तो बताना पड़ेगा। और इस केस में जब पूरी सच्चाई आएगी, ये दिल्ली का नटवर लाल पब्लिक में चेहरा दिखाने लायक नहीं बचेगा कि ये तो बड़ी बड़ी बातें करता था और खुद के लिए 8 लाख का पर्दा, ये डाइजेस्ट ही नहीं हो रहा है। हर महिलाएं ये बात कर रही भाई 8 लाख का पर्दा कौन, कहां, कैसे मिलता है और इसकी जरूरत क्या है। 16-16 लोगों के डाइनिंग टेबल, 5 स्टार होटल का खाना आता है, गर्म पानी वाला स्विमिंग पूल, ये तो अय्याश है। ये कोई जनता की सेवा कर रहे नहीं, ये अपनी अय्याशी, अपनी फैंटेसीज को पूरा करने के लिए ये राजनीति में आया है।
जी बिल्कुल, Kejriwal के बंगले में खर्च 45 करोड़ के एक एक कागज की जांच की जाएगी, जिसमें कई खुलासे होने की आशंका जताई जा रही है। अगली खबर में बात करेंगे कई दिनों से जंतर मंतर पर धरना दे रहे पहलवानों की। महिला पहलवानों का यौन उत्पीड़न करने के मामले में पहलवान कई दिनों से धरना दे रहे हैं, लेकिन जंतर मंतर पर चल रहे पहलवानों के प्रदर्शन में अब पॉलिटिक्स मिक्स होने लगी है। Congress महासचिव प्रियंका गांधी पहलवानों से मिलने पहुंच गईं, वहीं आम आदमी पार्टी ने भी पहलवानों के समर्थन का ऐलान कर दिया है। मामले में आप नेता आतिशी मार्लेना और सौरभ भारद्वाज ने भी पहलवानों से मुलाकात की है। आपको बता दें कि लगातार धरने पर बैठे पहलवानों की ओर से कुश्ती फेडरेशन के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए जाने के बाद मामले में दो एफआईआर दर्ज की गई हैं, लेकिन बृजभूषण खुद को बेगुनाह बता रहे हैं। डॉक्टर साहब, अब क्या इस मामले पर भी राजनीति तेज होगी?
देखिए, जब तक आपने जंतर मंतर को राजनीति का अखाड़ा नहीं बनाया था, देश की सिंपैथी आपके साथ थी, अब नहीं है। आप खिलाड़ी हैं, आपके साथ कोई समस्या है, आप उसके लिए आवाज उठाएंगे। सारे लोग भाई supreme court out of the way जाकर के कहा कि भाई एफआईआर दर्ज करो, सरकार ने भी कह दिया एफआईआर दर्ज करो। इस देश में नियम कानून अभी भी जिंदा है। किसी भी व्यक्ति को आप फांसी पे नहीं लटका देंगे। ये Kejriwal वहां जाकर के क्या कह रहा था कि यौन उत्पीड़न करने वाला व्यक्ति को तो फांसी पे लटका देना चाहिए। इसने अपने ही मंत्री वो संदीप जो राशन कार्ड बनवा रहा था, जिसका वीडियो पूरा दुनिया में वायरल हुआ, उसको फांसी पे इसने लटकाया। ये तमाशा कर रहा है। और जैसे ही आपने प्रियंका वाड्रा, सतपाल मलिक, इस तरह के लोगों को आपने वहां पे जमने दिया, वहां भाषणबाजी, वहां पे नारे लगेंगे, मोदी तेरी कब्र खुदेगी, कौन तुम्हारे साथ आएगा? दिक्कत क्या है? सच्चाई लोग कहना नहीं चाहते, क्योंकि ये खिलाड़ी हैं, इन्होंने देश का मान सम्मान बढ़ाया है, लेकिन उसकी आड़ में आप इस तरह के कुकृत्य करेंगे तो सच बोलना पड़ेगा। ये सवाल उन पहलवानों से है जो वहां पे धरना प्रदर्शन दे रहे हैं।
सिर्फ एक ही परिवार, एक ही जगह, एक ही शहर, एक ही जगह के, एक ही अखाड़ा के लोगों के साथ ये सब हो रहा है। ये तो ऑल इंडिया बॉडी है। महाराष्ट्र से, बिहार से, तमिलनाडु से, हिमाचल से, पंजाब से, यूपी से पहलवान नहीं आते। आपको इनका समर्थन क्यों नहीं मिला हुआ है? शोषण सिर्फ फोगाट एंड कंपनी, ये तमाशा चल रहा है कांग्रेस के कहने पे, क्योंकि वहां इलेक्शन होने वाले हैं। हुडा को आपने क्यों वहां बुलाया? हुडा का इस कुश्ती फेडरेशन के साथ क्या रिश्ता है? तो होता क्या है कि ठीक है, आपके साथ अन्याय हुआ है, आप उसकी आवाज उठाना चाहते हैं, आवाज उठाइए, उसके लिए फोरम है, उसके लिए सब कुछ है। सरकार कह रही है कि भाई हम एक्शन लेंगे, लेकिन इसके बावजूद आप अगर राजनीति करोगे तो राजनीति का जवाब तो राजनीति से होगा। फिर देश की जनता भूल जाएगी कि आपने कितने मेडल लिए हैं और कितने मेडल लाने लायक हैं या ओलंपिक में जाने लायक बचे भी नहीं हैं, कि सब कुछ शरीर में आपने फूंक डाला है इस राजनीति के चक्कर में।
जी बिल्कुल, जंतर मंतर पर पहलवान अपनी मांगे पूरी करने को लेकर धरना दे रहे हैं, लेकिन कई राजनीतिक पार्टियां इसका भी राजनीतिकरण कर धरने को राजनीतिक मुद्दा बनाती दिखाई दे रही है। आगे बात करते हैं मानहानि मामले में कोर्ट के चक्कर लगा रहे राहुल गांधी की। मोदी सरनेम मानहानि मामले में सूरत कोर्ट से मुंह की खाने के बाद अपनी सजा पर रोक लगाए जाने के लिए Gujarat High Court का राहुल गांधी ने रुख किया था, जिसमें आज राहुल की याचिका पर सुनवाई हुई और इस मामले में फैसले को 2 मई तक के लिए टाल दिया गया है, जिससे राहुल की मुश्किलें बढ़ती नजर आने लगी है। इससे पहले हाईकोर्ट की जज गीता गोपी से राहुल गांधी ने मामले में तत्काल सुनवाई की अपील की थी, जिसमें जज ने खुद को मामले से अलग करते हुए राहुल की अपील को खारिज कर दिया था। डॉक्टर साहब, अब किस तरह से राहुल गांधी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं?
देखिए, मुश्किलें तो बिल्कुल है नहीं कोई मुश्किल इन्होंने बनाया है। आप देखिए, कभी-कभी आप क्रिकेट देखते होंगे तो कभी-कभी कमेंटेटर कहते थे कि सिंपल कैच था, आसानी से कैच को पकड़ा जा सकता था, लेकिन खिलाड़ी खुद इस तरीके से वो काम कर गया कि एक सिंपल कैच को आपने डिफिकल्ट बना दिया और उसके बाद उस कैच को गंवा दिया। राहुल गांधी उसी तरह के खिलाड़ी की तरह बर्ताव कर रहे हैं। अरे भाई, इसमें वही काम जो लोअर कोर्ट में करना था वही यहां भी करना पड़ेगा। आप माफी नहीं मांगोगे आपको राहत नहीं मिलेगी। सिंपल सा एक माफीनामा आपको इस मुसीबत से हटा देगा। लेकिन दिक्कत क्या है कि करना चाहते हैं राजनीति।
ये करना चाहते हैं राजनीति कि ताकि ये जल्दी इसलिए मंगवा रहे थे कि हम फिर माफ़ी नहीं मांगेंगे तो फिर हमारी गिरफ्तारी हो जाएगी, उस वजह से फिर मैं शहीद बन जाऊंगा, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाऊंगा, तब तक क्या होगा, तब तक कर्नाटक के चुनाव आ जाएंगे, हमें सिंपैथी मिल जाएगी कि देखो राहुल गांधी को इन्होंने जेल में डाल दिया, मोदी ने जेल में डाल दिया, जा रहे हैं अपने भर कारण, लेकिन मोदी ने जेल में डाल दिया। इस तरह का तमाशा ये लोग क्रिएट करना चाह रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, जब फाइनल डिसीजन होना होगा तब ये माफी मांग लेगा। लोअर कोर्ट में इसने माफी नहीं मांगी, सेशन कोर्ट में नहीं मांगी, हाई कोर्ट में भी यही काम किया। तो दिक्कत कानून का नहीं है, मोदी का भी नहीं है, ये जरूरत से ज्यादा चालाकी करने में फंस रहे हैं राहुल गांधी।
जी बिल्कुल, खुद को शहीद दिखाने के चक्कर में राहुल गांधी ने खुद के लिए ही गड्ढा खोद लिया है, इसलिए उन्हें हर जगह से मुंह की खानी पड़ रही है। आज की आखिरी खबर में बात करेंगे मुख्तार अंसारी की बढ़ती मुश्किलों की। Mafia Mukhtar Ansari को कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। गैंगस्टर मामले में गाजीपुर की एमपी एमएलए कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए अंसारी को दोषी करार दिया है। मामले में अंसारी को 10 साल और 5 लाख का जुर्माना भी लगा है। आपको बता दें कि भाजपा विधायक कृष्णानंद राय की हत्या मामले में मुख्तार अंसारी और उसके भाई अफजाल अंसारी के खिलाफ गैंगस्टर का मुकदमा दर्ज है, जिसमें अब कोर्ट ने फैसला सुनाया है। डॉक्टर साहब, अब आखिरकार मुख्तार अंसारी को दोषी करार दिया गया।
भाई योगी जी की सरकार है, इन्होंने तो पहले ही कह दिया है कि हर माफिया को मिट्टी में मिला दिया जाएगा। सजा मिल गई और धन्यवाद देना चाहिए अश्विनी उपाध्याय पीआईएल मैन को, जिन्होंने अपने पीआईएल के जरिए ये व्यवस्था निर्धारित करवाई देश में कि जिसमें तमाम एमपी एमएलए जो लोग हैं उनकी सुनवाई उस कोर्ट में है और जल्दी हो। नहीं तो क्या होता कि ये सब केस चल रहा है, ये लोग ये सोचते कि 25 साल 30 साल खींच देंगे, तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख लगा करके, तो कुछ नहीं होगा। तो ये एमपी एमएलए कोर्ट के द्वारा दो सौ दोवां माने दो सौ दूसरा टू हंड्रेड टू ये विक्टिम बने हैं। अब इनकी खासियत समझिए, ये छोटा मोटा गुंडा नहीं है, ये ऐसा माफिया, ऐसा गैंगस्टर है कि दिल्ली के लुटियन जोन के तमाम सेकुलर पत्रकार कहने वाले एडिटर और ये बहुत सारे लोग जिनको मैं बहुत सारे पर्सनली जानता हूं, ये लोग लखनऊ उतरते थे, चुनाव जाना है, पब्लिक ओपिनियन करना है, तो ये करना है, तो वो करना है, रिपोर्ट लिखनी है। अखबार के जमाने से, अभी से नहीं, बीबीसी का ही क्यों ना रिपोर्टर हो, वो अगर जाएगा तो ये अंसारी साहब के खातिरदारी में गाड़ियां दी जाएंगी तो पार्टियां होंगी, फार्म हाउस में रखा जाएगा, ये लोग शिकार के लिए भी जाएंगे, गन्स भी चलाएंगे। तो ये इतना रसूख वाला गैंगस्टर था। और ऐसे लोग जब जेल जाते हैं, आम आदमी का, गरीब आदमी का, जो लोग इसके भुक्तभोगी होते हैं, उनका सिस्टम में भरोसा मजबूत होता है।
जी बिल्कुल, कोर्ट के फैसले के बाद अब अंसारी का जेल में लंबा सफर तय हो गया है और अतीक की ही तरह उसके भी एक एक कारनामे का हिसाब शुरू हो चुका है। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ आपके विश्लेषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
khabro ka punchnama में मेरे साथ आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।